हेलो welcome guys, मैं हूं आपका दोस्त अपूर्व और आप देख रहे हैं online tech study YouTube channel. Guys, आज के video में हम OnePlus के Y series HD ready LED smart Android TV 32 inch का रिव्यू करने वाले हैं। गाइस, ये टीवी जुलाई 2020 में लॉन्च हुई थी, तो हम अनबॉक्सिंग में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधा आपको बताते हैं कि इसमें हमें क्या मिलने वाला। अगर Accessory की बात करें तो यहाँ पर हमें दो table stand, one user manual, warranty card, smart remote और इसकी बैटरी, एसी कॉर्ड और स्क्रू वगैरह मिलते हैं। एंड अगर बात करें इसके Connectivity की तो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का वाईफाई स्टैंडर्ड, ब्लूटूथ 5.0, एक ईथरनेट इनपुट जो कि इंटरनेट के लिए है, वैसे वाईफाई से लोग ज़्यादा यूज करते हैं, two HDMI port, one AV composite port और दो USB port, but headphone jack यहाँ पर नहीं देखने को मिलता है। वैसे अब इसके अच्छे अल्टरनेटिव्स ऑप्शन हैं तो इसकी कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है। एंड गाइस, एक और अच्छी बात यह है कि इस टीवी का जो पावर कंजम्पशन है वो 55 वाट है एंड इसका जो वज़न है वो 3.5 केजी है। ओके, तो अब हम टीवी को ऑन करेंगे। ओके, तो टीवी की जो इनिशियल प्रोसेस है वो काफ़ी ज़्यादा आसान है। यहाँ पर केवल ओके ओके करना है, तो मैं इस स्टेप को स्किप कर देता हूँ और आपको सीधे होम स्क्रीन पर ले चलता हूँ। ओके, तो ये है हमारे टीवी की होम स्क्रीन। और अब हम बात करेंगे वीडियो फीचर एंड क्वालिटी की। तो इसमें HD ready 720 pixel technology panel लगा है और तेरह सौ छाछठ गुणे सात सौ अड़सठ इसका रेजोल्यूशन है। रियलिस्टिक एंड सिनेमेटिक एक्सपीरियंस के लिए 93% colour gamut, wide display, gamma engine picture enhancer and processor with noise reduction, colour space mapping, dynamic contrast and high quality visuals का इसमें यूज किया गया है। डिस्प्ले का रिफ्रेश रेट 60 हर्ट्ज है, 91.4 स्क्रीन बॉडी रेशियो के साथ बेजललेस डिज़ाइन है जो कि एक प्रीमियम लुक भी देता है। आफ्टर ऑल विजुअल्स काफ़ी फैसिनेटिंग है। गाइस, ये तारीफ मैं शायद पहले नहीं करता जब ये लॉन्च हुई थी, लेकिन अभी रिसेंट में इसके दो बड़े अपडेट आए हैं जिसके बाद इसमें काफ़ी जो बग्स थे वो सारे फिक्स हो गए हैं, तो अब इसमें मैं ज़्यादा कुछ कॉन्स नहीं निकाल सकता। एंड गाइस, जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल टीवी में स्पीकर यानी Audio quality ये सब कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं, तो चलिए देखते हैं इस टीवी के साउंड सिस्टम के बारे में। तो गाइस, इसमें 20 वाट का साउंड आउटपुट मिलता है, बट एक्चुअल में ये ओके है, काफ़ी ठीक ठाक है, क्योंकि इसमें डॉल्बी डिजिटल प्लस का सपोर्ट मिलता है। एंड गाइस, अब हम बात करेंगे टीवी के कुछ खास स्पेसिफिकेशन एंड features की, जो कि हम खरीदने के पहले ज़रूर इनको ध्यान देते हैं। तो इसमें O S Android T V nine है और गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट मिलता है। ईज़िली आप इसे अपने फ़ोन से कनेक्ट करके कंट्रोल कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, क्रोमकास्ट कर सकते हैं। One G B RAM, eight G B internal memory के साथ आती है और प्राइम वीडियो, नेटफ्लिक्स, यूट्यूब इन सब ऐप्स का शॉर्टकट में सपोर्ट मिलता है और गूगल प्ले स्टोर के द्वारा आप ऐप्स इंस्टॉल कर सकते हैं। And quad core M T K six six eight three processor मिलता है जो कि बुरा नहीं है, ठीक ठाक प्रोसेसर है। एंड हाँ, एक साल की warranty plus one year additional on panel warranty मिलती है जो कि खरीदी हुई तारीख से ये मान्य होती है। एंड गाइज I know बहुत सारे लोग जो है इसके प्राइस वगैरह के बारे में सोच रहे होंगे, तो प्राइस एंड अवेलेबिलिटी की बात करें तो ये amazon एंड flipkart पर आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगी, बट प्राइस जो है काफ़ी ज़्यादा फ्लैक्चुएट करता रहता है, कभी ये चौदह हज़ार कभी सोलह हज़ार ऐसे ही रहती है। And festival sale, Holi, Diwali events में ये काफ़ी लो प्राइस पे भी मिलती है। तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके अभी करंट में इसका कितना प्राइस है वो देख सकते हैं। तो गाइस ये था OnePlus ब्रांड के एक टीवी का review video. I hope you enjoyed this video. Please like, share and subscribe this video. Keep support us and see you in next video. Goodbye, thank you.